हेलो फ्रेंट्स पहार से क्रिस्पी करारी अंदर से एकदम सॉफ्ट तुझियां आज हम बनाएंगे पटेटो बॉल्स ये खाने में बहुत ही टेस्टी होती है और आप इस रेसिपी को बनाएंगे तो बच्चों को बहुत ही पसंद आएगी आप इसे इवनिंग स्नेक्स के लिए या गैस्ट के आने पर एड़ी कर सकते हैं तो आईए बनाना स्टार्ट करते हैं इसे बनाने के लिए सबसे पहले एक बड़े बोल में दो बॉइल मेश पटेटो लेंगे फोर टेवल स्कूपून हम इसमें कॉण प्लॉर एड़ करेंगे थोड़ा सा हम इटेलियन प्रपेयर कर लेंगे आप देख सकते हैं हमारा डो लगबग प्रपेयर हो गया है और यह रेड़ी है अब हम इसे एक मिट के लिए साइड में रख देंगे और इनकी बॉल्स रेड़ी करेंगे इससे पहले हम अपने हाथों को ऑईल से घी से ग्रीस कर लेंगे छोटा सा डो हमारी एक पटेटो बॉल्स जो है वो बनकर रेड़ी है इसी तरह से हम दूसरी भी पटेटो बॉल्स बना लेंगे दूसरी भी पटेटो बॉल्स हमारी रेड़ी हो गई है इसी तरह से हम एक एक करके सारी पटेटो बॉल्स को रेड़ी कर लेंगे यह देखिए हमारी सारी अब ready हो गई हैं अब हम इन्हें गरम तेल में deep fry करेंगे इसके लिए हमने एक पैन में तेल को गरम होने रख दिया है अब हमारा तेल अच्छे से गरम हो गया है हम हमारी पटेटो बॉल्स को एक एक करके इस ओयल में डालेंगे और low medium flame पर हम इन्हें fry करेंगे यह देखिए सारी पटेटो बॉल्स को मैंने डाल दिया है और इन्हें हम उलट पलट करते हुए तब तक fry करेंगे जब तक कि यह golden brown या फिर crispy करारे नहीं हो जाती आप देख सकते हैं बॉल्स का color अब change हो रहा है और यह crispy भी हो गई है इसी तरह से हम हमारी बॉल्स को ready कर लेंगे अब हमारी बॉल्स जो है वो fry हो गई है इनका color भी change हो गया है एक छलनी के help से हम इन्हें side में अलग से plate में निकाल लेंगे यह देखिए यह कितनी सुन्दर लग रही है बॉल्स हमारी सारी बॉल्स अब ready है अब हम इनको serve करेंगे आप इस recipe को जरूर try कीजिएगा I hope आपको यह recipe जरूर पसंद आएगी तो लीजिए हमारी potato balls जो है त्यार है आप इस recipe को बनाईएगा खाईएगा enjoy कीजिएगा आपको यह recipe ज़ी अच्छी लगे तो मेरी वीडियो को like कीजिएगा चैनल को subscribe कीजिएगा और इसे share करना ना भूलें फिर मिलते हैं नई recipe के साथ में thank you for watching आपको बनाएगा खाईगा बाभनाएगा तो में